Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज हम अपने Leetcode Easy के Playlist का वीडियो नंबर 57 करने जा रहे हैं। ठीक है, Leetcode नंबर 796 इजी मार्क्ड है, बट आपको कुछ चीज़ें यहाँ से सीखने को मिलेंगी जो आपको काम आएंगे फ्यूचर के प्रॉब्लम्स में। ठीक है, तो वो चीज़ों पर, अ, ध्यान दे दो। आई थिंक आप लोगों को पता भी होगा, बट स्टिल मैं बता देता हूँ। Okay, you can visit this channel for my life behind the scenes. Problem क्या है? Rotate string, given two strings S and goal, return true if and only if S can become goal after some number of shifts on S. मतलब S ये एक दो स्ट्रिंग दे रखा होगा, S में कुछ शिफ्ट मारने पर अगर वो गोल के बराबर हो जाता है तो we have to return true, नहीं तो फॉल्स। और शिफ्ट कैसे करना है? A shift on S consist of moving the left most character of S to the right most position. जैसे मान लेते हैं अगर आपका S जो है वो ए बी सी होता तो लेफ्ट मोस्ट जो कैरेक्टर है इसको राइट मोस्ट में भेज दो। तो मत-, इसका मतलब ये कहना चाह रहा है कि वन लेफ्ट शिफ्ट मारना है। तो देखो ये बी यहाँ आ जाएगा, ये सी यहाँ आ जाएगा, और ये ए जो था ना लेफ्ट मोस्ट वो राइट मोस्ट चला गया यहाँ पर, तो बी सी ए हो गया। ये एक शिफ्ट हो गया। दोबारा शिफ्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, सी ए बी हो जाएगा, एंड सो ऑन। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर एग्जांपल भी दे रखा है, S is equal to A B C D E है, then it will be B C D A after one shift, है ना। ये यहाँ आ गया, ये इधर, ये इधर, ये इधर, ए यहाँ पर आ गया। तो यहाँ पर देखते हैं, ये एग्जाम्पल दे रखा है, इसका आंसर ट्रू क्यों है? क्योंकि देखो इस A B C D E को अगर आप रोटेट करते हो तो लाया जा सकता है गोल के बराबर उसको। देखते हैं कैसे, एक बार शिफ्ट किया तो क्या आ जाएगा, B C D E A, क्या ये गोल के बराबर है? नो। इस दोबारा इसको लेफ्ट शिफ्ट मारते हैं, C D E A B, क्या ये गोल के बराबर है? यस, तो हमारा आंसर ट्रू होगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? ओके, और सिंपल सा अप्रोच होगा। सबसे पहला अप्रोच मेरा क्या होगा, ब्रूट फोर्स, जो अभी मैंने जस्ट यहाँ पर किया कि रोटेट करते रहेंगे, एक टाइम ऐसा आएगा कि अब आप रोटेट दोबारा नहीं कर सकते। जैसे ऑब्वियस सी बात है, कोई भी स्ट्रिंग है, मान लेते हैं ए बी सी है, ठीक है, आप इसको कितनी बार रोटेट कर सकते हो? अ, ज़्यादा से ज़्यादा एक बार रोटेट किया तो देखो बी, सी ए आ गया, दोबारा रोटेट किया तो क्या आ गया, सी ए बी आ गया। एक बार और रोटेट करोगे तो देखो वापस से वही स्ट्रिंग आ जाएगा, है ना, वापस से वही स्ट्रिंग आ जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप कितने बार रोटेट कर सकते हो इसको, इस स्ट्रिंग को 1 2 3, जितना इसका लेंथ है इस स्ट्रिंग का इतने बार ही रोटेट कर सकते हो, उससे ज़्यादा बार रोटेट नहीं कर सकते हो। तो हमारा ब्रूट फोर्स अप्रोच क्या होगा कि गिवन इनपुट को मैं जितना इसका लेंथ है इतनी बार, अ, शिफ्ट करने करूँगा और हर बार चेक भी करता रहूँगा कि वो गोल के बराबर हुआ कि नहीं। अगर हो गया तो ट्रू है, अगर पूरे टाइम शिफ्ट करने के बाद भी, है ना, पूरा बार जितने बार शिफ्ट हो सकता उतने बार शिफ्ट किया और एक बार भी वो गोल के बराबर नहीं हुआ, मतलब गोल के बराबर वो कभी नहीं हो सकता, उस वक्त रिटर्न फॉल्स कर देंगे। यहाँ तक क्लियर है? तो हमारा <clears throat> अ, जो ब्रूट फोर्स है इट्स वेरी सिंपल है ना, A B C D E है और हमारा जो गोल है वो क्या था, C D E B sorry A B, I think यही था हमारा ना goal, C D E A B. Okay, तो देखते हैं हमारा आ, कैसे हम लोग करेंगे। सबसे पहले मैंने क्या बोला, इसका लेंथ निकाल लेते हैं, मान लेते हैं एम है, इसका लेंथ एन है, तो एस को ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बार रोटेट कर सकते हैं, एम टाइम्स ही रोटेट कर सकते हो, क्योंकि उसके बाद तो रिपीट होने लगेंगे ना चीज़ें। तो मैंने क्या बोला कि कितनी बार रोटेट करेंगे, रोटेट करेंगे, काउंट लिख लेता हूँ, count is equal to one, count is less than equal to M times he rotate कर सकते हो आप एस को, है ना, काउंट प्लस प्लस, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर रोटेट करूँगा, rotate S one left shift, ठीक है। इफ़ रोटेट करने के बाद if S is equal to is equal to goal के बराबर होता है तो मैं यही से रिटर्न ट्रू कर दूंगा। अगर ऐसा नहीं होता तो फॉर लूप चलता रहेगा। एक टाइम आएगा जब फॉर लूप से बाहर निकलेंगे और एक बार भी गोल के बराबर वो नहीं हो पाए तो बाहर निकल के मैं क्या करूँगा, रिटर्न फॉल्स कर दूंगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? ओके। अब यहाँ पर बस एक लास्ट चीज़ जो मैं आपको सिखाना चाहता हूँ वो ये है कि रोटेट कैसे करेंगे बाय वन शिफ्ट, है ना। तो ये चीज़ आपको सीखने को मिलेगी इस वीडियो से। इसके अलावा एक और चीज़ आपको सीखने को मिलेगी, वो सेकंड अप्रोच में सीखेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको सिखा देता हूँ कि रोटेट आखिर लिखते कैसे हैं, है ना। रोटेट, ये C++ का मैं आपको बता रहा हूँ, JAVA में भी सिमिलर ही होगा, वो देख लेना, ठीक है। तो देखो रोटेट का सिंटैक्स क्या होता है C++ के एस टी एल में, R O T A T E. यहाँ पर आपको बताना पड़ता है, तीन आर्ग्यूमेंट देने पड़ते हैं, ठीक है। पहला आर्ग्यूमेंट, दूसरा आर्ग्यूमेंट, तीसरा आर्ग्यूमेंट, ठीक है। आपका जो भी स्ट्रिंग है, मान लेते हैं आपका स्ट्रिंग है A B C D E F है, ठीक है। तो इस स्ट्रिंग में आप कहाँ से कहाँ तक को रोटेट करना चाहते हो। जैसे हो सकता है कोई इंसान आपको बोलेगा कि भाई बी से लेकर ई तक को पकड़ो और उसमें लेफ्ट शिफ्ट मारो, तो ये ए और ये एफ फिक्स्ड रहेगा, राइट। ए और एफ फिक्स्ड रहेगा और लेफ्ट शिफ्ट इसमें खाली मारना हुआ तो सी डी ई बी हो जाएगा, है ना। देखो खाली इसमें लेफ्ट शिफ्ट मारा है, तो ऐसे भी रोटेट करना है कोई कह सकता है आपको, बट यहाँ पर थोड़ा सिंपल है। यहाँ पर बोला गया कि आ, ये ओवरऑल को लेफ्ट शिफ्ट मारना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना पड़ता है कि जो जितने पार्ट को आप लेफ्ट शिफ्ट रोटेट कर रहे हो उसका स्टार्टिंग रेंज क्या है, स्टार्ट ऑफ रेंज, जो भी रेंज को आप रोटेट करना चाहते हो। जैसे हमारे लिए हमारे लिए रेंज क्या है, ये पूरा का पूरा स्ट्रिंग हमारे लिए रेंज है, उस रेंज का स्टार्टिंग क्या है ये है, उस रेंज का एंडिंग क्या है ये है, ठीक है। तो स्टार्टिंग हमारे लिए ये है ना, तो उसका स्टार्टिंग यहाँ पर आएगा, स्टार्टिंग ऑफ द रेंज. तो इसको मैं बोल सकता हूँ एस डॉट बिगिन, है ना, क्योंकि हमारे रेंज का स्टार्टिंग यही है, ठीक है। और इस रेंज का एंडिंग क्या देखो तो ये लास्ट वाला है ना, इस लास्ट के जस्ट एंड, एस डॉट एंड, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि एंड ऑफ रेंज, ठीक है। जितने पार्ट को आप, जितने रेंज को आप रोटेट करना चाहते हो उसका स्टार्टिंग और एंड का आपको यहाँ पर पॉइंटर देना पड़ेगा। एस डॉट स्टार्ट और एस डॉट एंड यहाँ पर मैंने दे दिया है क्योंकि मेरा ओवरऑल स्ट्रिंग को ही मुझे रोटेट करना है, ठीक है। तो इसका बिगिनिंग ये है और इसका एंडिंग ये है। अब देखो ध्यान देना, यहाँ पर बीच में क्या दिया जाता है ये इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान देना। यहाँ पर आपको ये बताना पड़ता है कि कौन सा पार्ट अब स्ट्रिंग का स्टार्टिंग बन जाएगा। जैसे याद करो यहाँ पर अगर आप इसको लेफ्ट रोटेट करते हो तो ये बी देख रहे हो, ये स्टार्ट बन जाएगा ना इसका। देखो लेफ्ट रोटेट करो, B C D E F A, देख रहे हो ये बी पहले यहाँ पर था, अब वो स्टार्टिंग बन चुका है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। बस आपको इतना बताना पड़ेगा कि कौन सा पोजीशन अब स्ट्रिंग का स्टार्टिंग पोजीशन बनने वाला है, तो ये वाला पोजीशन बनने वाला है, है ना। फिर नेक्स्ट टाइम क्या होगा, आ, ये दोबारा जब इसको रोटेट करोगे तो कौन सा पोजीशन इस रोटेटेड स्ट्रिंग का स्टार्टिंग पोजीशन बन जाएगा, ये वाला पोजीशन, है ना, क्योंकि इसको रोटेट करो देखो क्या होगा, C D E F A B, देखो सी अब यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बताना पड़ता है कि which position will become starting position of the range, ठीक है। मतलब रोटेट करने के बाद आप कौन से पोजीशन को चाहते हो कि वो स्टार्टिंग पॉइंट बन जाए आपके रेंज का। तो याद करो प्रॉब्लम में क्या था कि हम चाहते हैं कि जस्ट फर्स्ट कैरेक्टर के जस्ट बाद वाला जो पोजीशन है ना वो इधर आ जाए, मतलब एक बार लेफ्ट शिफ्ट करवाना चाह रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एस डॉट बिगिन के जस्ट बगल वाला, तो एस डॉट बिगिन तो समझ में आ गया, प्लस वन कर दो, प्लस वन से क्या होगा, ये वाला पोजीशन मिल जाएगा यहाँ पर, है ना, क्योंकि एस डॉट बिगिन तो ये होता है, उसमें प्लस वन किया तो ये इसको पॉइंट करने लगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इसको भेज दिया S dot begin plus one, तो होगा क्या, रोटेट फंक्शन क्या करेगा कि इस पोजीशन को फर्स्ट पोजीशन बना देगा, तो मतलब बी को यहाँ शिफ्ट मार देगा, सी डी ई एफ यहाँ आ जाएगा और ए को लास्ट में भेज देगा, ठीक है। तो ये one times left shift rotate करने का तरीका हुआ। अगर आपको के टाइम्स शिफ्ट करना पड़ता तो, तो यहाँ पर से आप के लिख देते, तो के शिफ्ट मार देता। के का वैल्यू अगर मान लेते हैं टू होता तो ज़ीरो वन टू, ठीक है। तो सी को यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पे ला देता, ये सी यहाँ आ जाता, D E F B A यहाँ आ जाता, ठीक है। तो अच्छा तरीका है ये, मतलब रोटेट करने का बड़ा सिंपल और हैंडी तरीका है। तो ये मैंने आपको इसीलिए इस वीडियो में मैंने आपको बोला था कि इन कुछ चीज़ों की डिटेल आपको मैं बताऊंगा, है ना।
और आपको एक मैं की बताता हूँ, बहुत सारे एक्सपर्ट जो होते हैं ना, अगर आप उनसे पूछोगे ना कि किसी भी लैंग्वेज में महारत हासिल करनी है तो क्या करना चाहिए, पता है वो क्या बोलेंगे कि जो लैंग्वेज है उसका जो इंटरनल इम्प्लीमेंटेशन है ना वो सीख जाओ, है ना। जैसे यहाँ पर एस टी एल है, ये तो था बड़ा सिंपल सा एस टी एल, बट इतने डेप्थ में जाने का फ़ायदा क्या है, आपको बहुत चीज़ें पता चलती हैं कि इंटरनली चीज़ें काम कैसे करती हैं, है ना, इंटरनली इम्प्लीमेंट कैसे किया गया होगा रोटेट को, है ना। ये क्या है, नॉर्मल सा स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी है मेरा, राइट। तो सिर्फ ब्लाइंडली यूज़ मत करो, समझो भी कि हर एक पॉइंट जो पैरामीटर वो है क्या, तभी आप ग्रो करोगे, तभी आप ये चीज़ें सीखोगे, है ना। एक्सपर्ट बनना है ना, नॉर्मल कोडर नहीं बनना, एक्सपर्ट बनना है हमें आगे जाकर। यहाँ तक क्लियर है? तो ये हमारा पहला अप्रोच हो गया, जिसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ही सिंपल है, ओ ऑफ एन स्क्वायर। क्यों? क्योंकि बाहर एक फॉर लूप चल रहा है, और याद करो यहाँ पर एक रोटेशन लगाओगे तो रोटेशन का time complexity O of N लग रहा है, क्योंकि चीज़ें शिफ्ट हो रही हैं, कैरेक्टर शिफ्ट हो रहा है, तो ओ ऑफ एन स्क्वायर हो जाएगा। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हमारा ओ ऑफ वन है, क्योंकि हमने कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लिया है। यहाँ तक क्लियर है? इसके बाद हम लोग आ जाते हैं अपने सेकेंड अप्रोच पर। अब देखो अप्रोच टू मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊंगा, और मैंने पहले भी ये चीज़ बता रखी है किसी प्रॉब्लम में, I can't recall कौन से प्रॉब्लम में, बट मैंने बता रखा है। एस इज इक्वल टू ये था, गोल ये था, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान देना इस पर। जब भी आप किसी स्ट्रिंग को, if you concatenate a string with itself, जब भी आप किसी भी स्ट्रिंग को उसी से कॉन्कैटिनेट कर देते हो, मान के चलते हैं आपका स्ट्रिंग ए बी सी था, आपने कहा क्या इसको इसी से कॉन्कैटिनेट कर दिया, मतलब ए बी सी में एक और ए बी सी जोड़ दिया, ठीक है। तो पता है होता क्या है, it will contain all rotations as a substring in it. देखो ध्यान दो, इस ए बी सी का यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको क्लियरली, ठीक है। मान के चलते हैं ये आपका ए बी सी था, ठीक है। अब इसका कितना पॉसिबल रोटेशन है लेफ्ट शिफ्ट में, देखो तो A B C, sorry left shift rotation कर रहे हैं, बी सी ए, उसके बाद सी ए बी, उसके बाद दोबारा रोटेट करोगे तो क्या आ जाएगा, ए बी सी आ जाएगा, ठीक है। अब इस ए, इसका देखो इतना पॉसिबल रोटेशन है, एक दो तीन, है ना। अब एक काम करते हैं, इस ए बी सी को कॉन्कैटिनेट कर देते हैं, है ना, खुद से। एक सेकेंड, ठीक है, A B C A B C concatenate कर दिया। अब देखो ध्यान दो, जितने भी रोटेशंस थे ना, ये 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 तीनों इसमें प्रेजेंट होगा एज अ सबस्ट्रिंग। देख लो अगर आपको बिलीव नहीं होता तो। यहाँ पर देखो पहला क्या है, बी सी ए है ना, ये वाला बी सी ए है, तो देखो बी सी ए यहाँ प्रेजेंट होगा, गारंटीड है एज अ सबस्ट्रिंग। ये देखो प्रेजेंट है बी सी ए, ठीक है। तो आप नॉर्मली क्या करते हो, इसमें सर्च कर लेते कि क्या ये वाला रोटेशन प्रेजेंट है, ये वाला प्रेजेंट है इसमें। अगर प्रेजेंट है तो मतलब ये जो बी सी ए है वो एक करेक्ट रोटेशन है, मतलब है ना, इससे, इससे ए बी सी वाले स्ट्रिंग का इसका रोटेशन है वो। देखो सी ए बी जो है एक रोटेशन है, ये पक्का इसमें प्रेजेंट होगा, देखो ध्यान दो सी ए बी और ए बी सी भी प्रेजेंट है, वो तो गारंटीड प्रेजेंट होगा, यहाँ पर ही प्रेजेंट है, यहाँ पर ही प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये ट्रिक यहाँ पर क्या कैसे हेल्प करेगा हमारा, मैं सिंपली ये करूँगा कि हमारा जो इनपुट है, हमारा जो इनपुट है, हमें हमें क्या पता करना था कि अगर इस इनपुट में मैं कुछ रोटेशन मारूं, ठीक है, तो वो इसके बराबर होता है कि नहीं, ठीक है। मतलब हम यही पता करना चाह रहे हैं ना कि क्या ये कोई रोटेशन है अपने स्ट्रिंग एस का, है ना। तो मैं क्या करूँगा, इस एस को कॉन्कैटिनेट कर दूंगा, A B C D E A B C D E. तो देखते हैं A B C D E A B C D E, concatenate कर दिया। अब बस मुझे क्या आ, सर्च करना है कि जो मेरा गोल है क्या वो इसमें एज अ सबस्ट्रिंग प्रेजेंट है। अगर प्रेजेंट है मतलब ये गोल पक्का कोई ना कोई रोटेशन में हो, आ, होगा इस एस का, कोई ना कोई रोटेशन ही होगा इस एस का, अगर प्रेजेंट हुआ तब। C D E A B देख लेते हैं, C D E A B, C D E A B मिल गया। आप आराम से इसमें फाइंड कर सकते हो C D E A B को, के एम पी लगा लो या कुछ भी लगा लो, कैसे भी आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, समझ में आ गया, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही था, छोटा सा सोल्यूशन था ये, ठीक है, वन लाइनर सोल्यूशन अगर देखा जाए तो। नॉर्मल आप इस स्ट्रिंग को कॉन्कैटिनेट करो खुद से और उसमें फाइंड लगा दो, इस स्ट्रिंग को फाइंड लगा दो कि ये स्ट्रिंग उसमें मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, वन लाइनर सोल्यूशन था। तो इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर आप ध्यान दो तो ओ ऑफ एन है, क्योंकि आप बस सिंपली क्या कर रहे हो, इस कॉन्कैटिनेशन वाले स्ट्रिंग में अपने गोल को सर्च कर रहे हो, ठीक है। तो ओ ऑफ एन टाइम लगेगा using K M P, K M P O of N time लेता है सर्च करने में किसी भी सब स्ट्रिंग को, ठीक है। मैंने के एम पी ऑलरेडी आपको पढ़ा रखा है, या तो नॉर्मल आप फाइंड ऑपरेशन भी लगा सकते हो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितना है, ओ ऑफ एन बोल सकते हो, क्योंकि देखो आपने क्या किया, आपके पास गिवन इनपुट ये था, है ना, आपने क्या किया, इसका एक कॉन्कैटिनेटेड वर्जन बनाया, A B C D E A B C D E, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये कहीं पर स्टोर हुआ होगा, तो ये भी ओ ऑफ एन स्पेस लेगा ना आपका, एन भी नहीं, O of two N space लेगा, टू एम, जो भी एम मान लेते हैं इसका लेंथ एम है तो टू एम स्पेस लिया, अप्रॉक्सीमेटली ओ ऑफ एम बोल सकते हैं स्पेस को, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मान के चल रहा हूँ कि हमने यहाँ पर स्पेस लिया है, ठीक है, ओ ऑफ जो भी है टू टाइम्स एन, ठीक है, जिसको ओ ऑफ एन भी आप लिख सकते हो, ठीक है। ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट था, सीखना था इस वीडियो से हमें। जल्दी से दोनों का कोड करते हैं और फिनिश करते हैं। तो चलो दोनों अप्रोचेस को एक साथ ही कर लेते हैं। दोनों का लेंथ मैंने निकाल दिया है, और एक चेक आप पहले ही डाल सकते थे कि अगर दोनों का लेंथ ही इक्वल नहीं है तब तो इम्पॉसिबल है, तब तो कोई चांस ही नहीं है कि गोल जो है वो एस का कोई भी रोटेशन हो, है ना, रिटर्न फॉल्स कर देना इधर ही। ये चेक आप डाल सकते हो। तो इंट स्टार्ट करते हैं, कितनी बार हम रोटेट कर सकते हैं, for int count is equal to one, Count is less than equal to m count plus plus. जितने उसके कैरेक्टर्स है उतनी बारी, जितना उसका लेंथ है उतनी बारी आप इसको काउंट कर सकते हो। उसके बाद रोटेट करोगे तो वो रिपीट होने लगेगा, ठीक है। जितनी, जितना उसका लेंथ है उतनी बारी रोटेट कर सकते हो। तो चलो रोटेट करते हैं। Rotate begin of S, begin of S plus one, end of S, ठीक है। If S is equal to is equal to goal के बराबर हो जाता है तो रिटर्न ट्रू मैं यहीं पर कर दूंगा। अगर नहीं होता है तो फॉर लूप चलता रहेगा, लास्ट में मैं बोल दूंगा रिटर्न फॉल्स है। सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes, we have pass all the test cases. इसके बाद वाला अप्रोच भी अभी ट्राई कर लेते हैं, वो बहुत ही सिंपल है, नॉर्मल एक दो लाइन का ही कोड है। यहाँ पर ये चेक तो डाल ही देते हैं, एम अगर एन के बराबर नहीं हुआ तो रिटर्न फॉल्स कर देंगे। इसके बाद क्या था, सिंपली मैं क्या, हमने क्या बोला था कि हम लोग एक कॉन्कैटिनेटेड स्ट्रिंग बनाएंगे, यानी कि एस प्लस एस, और इसमें फाइंड करेंगे अगर गोल मिल जाता है is not equal to string n pos, अगर वो मिल जाता है इसका मतलब क्या हुआ, रिटर्न ट्रू कर देंगे, नहीं मिलता तो रिटर्न फॉल्स कर देंगे। सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes. कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.